Hello friends, apna ghar design YouTube channel का स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज का वीडियो में प्लान है 28 feet into 34 feet, south facing plan है। साउथ, ये हो गया साउथ, ये हो गया नॉर्थ, ये हो गया ईस्ट, ये हो गया वेस्ट। यहाँ से यहाँ तक है 34 फीट और यहाँ से यहाँ तक है 28 फीट। ये है मेरे चैनल का नाम जो आप देख रहे हैं, apna ghar design. ठीक है दोस्तों, 3BHK का प्लान है। हमारे एक सब्सक्राइबर द्वारा ये प्लान बनाने के लिए बोला गया है। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं सबसे पहले इसका कॉलम पोजीशन। देखते रहिए, मार्किंग कर रहे हैं कॉलम पोजीशन जो कि 10 इंच इंटू 10 इंच में देंगे। देखिए इसका कॉलम पोजीशन, ये है इसका कॉलम पोजीशन। चलिए हो गया कॉलम पोजीशन। अब बात करेंगे साइज। हमने जो वाल पोजीशन ड्रॉ किया हुआ है, बाहर बाहर से है 10 इंच, अंदर अंदर का 5 इंच। ठीक है दोस्तों, ये हो गया इसका मेन एंट्रेंस गेट। गेट से आप एंटर करेंगे तो सामने रखे हैं ड्राइंग और डाइनिंग हॉल, जिसकी साइज है यहाँ से यहाँ तक 10 फीट 9 इंच और इधर साइज है 7 फीट 2 इंच। यहाँ से आप आगे बढ़ेंगे तो सामने है एक छोटा सा स्पेस रखे हैं, जिसकी साइज है यहाँ से यहाँ तक 8 फीट और इधर स्पेस मिल जा रहा है 6 फीट। ठीक है दोस्तों, चलिए अब बात करते हैं अपने बेडरूम का। ये हो गया बेडरूम, जिसकी साइज है ग्यारह फीट नौ इंच इधर से और दस फीट नौ इंच इस साइड से। ठीक है दोस्तों, इसके जस्ट बगल में सेकंड बेडरूम, जिसकी साइज है ग्यारह फीट दो इंच इधर से और ग्यारह फीट दो इंच इस साइड से भी। ठीक है दोस्तों, ये हो गया किचन, जिसकी साइज है छः फीट नौ इंच इधर से और आठ फीट दो इंच इस साइड से। ये हो गया तीसरा बेडरूम, जो कि फ्रंट में होगा, जिसकी साइज है दस फीट दो इंच इधर से और नौ फीट दो इंच इस साइड से। ठीक है दोस्तों, अब बात करेंगे अपने लेटरिन बाथरूम का, जो कि यहाँ पर रखे हुए हैं, जिसकी साइज है सात फीट नौ इंच इधर से और इधर साइज मिल जा रहा है पाँच फीट दो इंच। ये हो गया अपना स्टेयर केस। स्टेयर केस जो कि तीन फीट की चौड़ाई लेकर के अप करेंगे यहाँ से ऐसे, और ये जो लैंडिंग होगा ये अपने एरिया में, यानी कि हमने यहाँ पर एक जगह छोड़ रखा है, दो फीट का चौड़ाई लेकर के हमने यहाँ पे जगह छोड़ रखा है, इसके ऊपर लैंड करेगा, फिर यहाँ से टर्न लेकर के ऊपर निकल जाएगा। इसका साइज होगा ग्यारह फीट इधर से और छः फीट इस साइड से। देखिए हमारे सब्सक्राइबर का जो एरिया है twenty eight into thirty four है, बाकी तीनों साइड में किसी और का मकान है, तो हमने अपने वेंटिलेशन और अपने एरिया में अपने घर के लिए रोशनी लेने के लिए कुछ जगह छोड़ रखा है। चलिए उसकी बात कर लेते हैं। ये तीन फीट की चौड़ाई लेकर के हमने एरिया को छोड़ा है, तीन फीट ऐसे, तीन फीट इधर भी है, तीन फीट की चौड़ाई इस साइड भी रखे हैं। ठीक है दोस्तों, और अब चलिए बात करते हैं डोर पोजीशन का। डोर कहाँ कहाँ देंगे? ये मेन गेट, यहाँ से इस बेडरूम के लिए डोर यहाँ प्रोवाइड करेंगे, ऐसे खोलेंगे। ये जो है यहाँ पे हमको गैप मिलेगा तीन फीट सात इंच का, इसको आप ओपन रखेंगे, यहाँ पे डोर नहीं देना है। और ये किचन के लिए डोर यहाँ प्रोवाइड करेंगे, ऐसे खोलेंगे।
लेट बाथ के लिए डोर यहाँ पर इस साइड में खोलेंगे, बेडरूम के लिए यहाँ पर डोर देंगे, इस साइड में खुलेगा, इस बेडरूम के लिए यहाँ पे डोर ऐसे खोलेंगे। और हमने इस बेडरूम में एक डोर यहाँ प्रोवाइड किया हुआ है ताकि आप अपने इस एरिया में आ जा सकें। और आप चाहें तो इसको पाँच इंच का वाल पोजीशन दे करके बाउंड्री वाल के रूप में ले सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं अपने विंडो पोजीशन। देखिए विंडो कहाँ कहाँ देंगे, ये फ्रंट में इस रूम के लिए विंडो यहाँ मिल जाएगा। हमने जो दो फुट का एरिया छोड़ रखा है यहाँ तक, ये जो है जो लैंडिंग होगा सात फीट के ऊपर हम इसको लैंडिंग लेंगे, तो ये इस एरिया में हमें यहाँ पर विंडो अपने बेडरूम के लिए मिल जाएगा। और लेटरिन बाथरूम के लिए वेंटिलेटर यहाँ पर लगाएंगे, एक विंडो यहाँ प्रोवाइड करेंगे, अपने एरिया में ओपन हो रहा है। इस बेडरूम के लिए विंडो यहाँ प्रोवाइड कर देंगे और यहाँ पे डोर हम दे रखे हैं। ये किचन के लिए विंडो यहाँ प्रोवाइड करेंगे और ये अपना डाइनिंग और ड्राइंग हॉल के लिए एक विंडो यहाँ प्रोवाइड कर देंगे। तो इसमें सब कुछ अपने एरिया में ही एडजस्ट हमने करने की पूरी कोशिश किया हुआ है। ठीक है दोस्तों, आप चाहें तो इसको भी बाउंड्री वाल ले सकते हैं और नहीं तो छोड़ सकते हैं, दो फीट जगह का छोड़ करके बना सकते हैं। तो अपना ये था आज का प्लान 28 फीट इंटू 34 फीट में 3bhk का SOUTH FACING। तो हमने इसमें सब कुछ प्रॉपर ढंग से एडजस्ट करने की पूरी कोशिश किया। हमारा प्लान लगभग कंप्लीट हो गया। चलिए वीडियो समाप्त करते हैं। प्लान कैसा लगा, अच्छा लगा तो दोस्तों साथ शेयर करें और हमारे चैनल पर नए हो चैनल सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्लान के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।